अलीगड मुस्लिम निवसेटि में क्लास 11 में जो भी स्टुडेंट्स हो चुक यर्ज ऐन रहे हैं अपपने इमेلك सब्सक्क्र much you करिए इमेल आया है याने इमेल जो आया होगा वो प्रिंसिपल SSB ट्रिपल स्बी एड़ेट एम्यू स्कूल डॉट और जी के विहाफ में आया होगा आप एक बार जरूर चेक कर ले और जब अगर आप सो जब यह इमेल उपेन करेंगे और हलका सा स्क्रॉल करते भी नीचे आएंगे तो इस तरीके से देखे आपको नोटीस फोर क्लास 11 स्टूडेंस करके लिखा हो आएगा 2020 से क्या कहा जा रहा हो पहले बताते हैं बहुत असान है कहा यह जा रहा है अभी यह जो नोटीस से सी ब्वाइज को लिख कर आ रहा है यह जो सलेक्ट है वो इवन मेरे खेल से घल्स के पास भी आए ते बार चेक कर लिए नहीं आगा तो घबराने के ज़रूत नहीं है अब बस अपने इमिल से भी आप अपडेटेट रहे है वैसी कहा यह जा रहा है कंडिट हुए है डिपोजिट फी इन फर्स रॉंड ऑफ प्रोसेस ऑफ एड्मिशन ऑफ क्लास 11 साइंस कॉमर्स हुमेनिटीज फॉर क्लिक करना है इन्रॉल्मेट फॉर्म आपको फील करना है इन्रॉल्मेट नंबर लेने के लिए धियान रहे इसमें बस ज्यादा कुछ नहीं क्यूंकि रॉंड बन में जो स्टूडें सेलेक्ट होए थैंनी फॉर्म लिश्ट 1 में तो उनका जो है अभी वो रॉल नंबर यह प्रोसेस थूदी कॉंसिलिंग एड्मिशन पोर्टल तो यह आपके पॉर्टल पर यह आपके पास हो गई फीर रिसीप या फीर रिसीप डाउनलोड भी कर लिए तो वह फीर रिसीप जो है इस पर अपलोड करना होगा फिर का क्या जारा है सब्सक्राइब करना है तो अब हम क्या करते हैं सबसे पहले यह जो लिंक है इस पर हम क्लिक करते है जब क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए मेरे पास क्रोम का उप्सन आ रहा है तो आप बिलकुल पर ही जाए क्योंकि आप मॉयल से भी कर सकते हैं कोई बड़ चीज नहीं है इमेल जो है वो यानि यह जो लिंक है ओपन होने में थोड़ा सा टाइम लेगा बट यह को थोड़ा सा आप टाइम देजेगा घबराएगा नहीं खोद वह खोद थोड़ा दिर मौपे नहों जागा इस तरीक लेगे अपको अपना इमेल एडकर डालना है येनृघ आपकी जो है वह डालेंगे नेम अफिस स्टूड़ें restrictive do वह फादर नेम वही जो आपके सर्टिफिकेट में डालीगा और उसके बाद आपको यहाँ पर अपने मदर्स नेम डालना है इस तरीके से मतलब जो भी इनफर्मेशन इस तरीके से आपको इंट्रेंट इंट्रेंट जो दियें उसका रॉल नंबर यानि टेस्ट का जो रॉल इसके लावा निक्स जो है वह आपने कितना रैंक गेन किया था वह भी यहाँ पर आपको डालना होगा इसके बाद अगर हम देख ले तो निक्स अभी भी इन्रॉल्मेंट नंबर तो यह जो है वह में जो इंटर्नल स्टूडेंस है उन लोग के लिए जो एक्स्टर्नल है तो उनके कुछ भी नहीं फिल करेंगे ऐसे ही चोड़ देंगे एंड उसके बाद फिर यह जो स्टूडेंस यानि जो आपका मॉयल नंबर हो डालीगा जिससे आपने वह आईडी बनाया था वह एंड मतलब कि जो आप फॉर्म के टाइम है और अपना वाट्सप नंबर भी जाल देजेगा ठीक है एंड उसके बाद फिर यहां देखिए तो आपका फीजिप अप्लोड करने के लिए कहा जा रहा है फीजिप जो है वह पीडिएफ के फॉर्म में पीडिएफ बना लीजेगा लेकिन ध्यान रहे है वन एमबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए तो या तो कोई एक मेरे खाल से आप डोक्मेंट स्केनर करके एक अप्लिकेशन आता है उसको यूज कर लेगा उसमें फोटो कम करने का भी आप्शन रहता है तो वह कर लेगे और उसके बाद फिर यहां पर आपको चूज करना होगा कि आपको कौन सा ब्रांच मिला है PCM मिला है या यह PCB है यह Commerce है यह Humanities वह चूज करने के बाद इसके जस्ट जो है वो नेक्स्ट वाले option पर क्लिक कर देना है तो जैसे के आप देख सकते हैं इसके बाद देखिए जो नेक्स का बटन है आपको इस पर सिधर क्लिक करना है जैसी नेक्स पर क्लिक करेंगे तो फिर देखिए नेक्स्ट प्रोसेस में यह ले जाएगा आपको ध्यान देखिए यहां पर जोईन जब ओपन होगा तो इस तरीके से आपको दिखेगा देखिए यहां पर क्या लिख खावर नोट पे मतलब मिलेगा सबसे पहले और भी मेरिट बेस यानि जिसका जितना मार्ग से रहेगा उसी की हिसाब से आपको ब्रांच भी मिलेगा अब इन हुमेनिटीज में देखिए क्या क्या है हिस्ट्री है पॉलिटिकल है इसमें कहा यह जा रहा है यानि की इस लिस्ट में में देख जाए तो यहां पर भी चेक करते कौन कौन पेपर का नाम आ रहा है क्यूंकि हिस्ट्री अब यहां पर देखें English score का है English elective है इसमें कोई एक चूस करना होगा इस तरीके से अगर हम इस तरीके से अगर हम नेक्स यानि फोर्थ में देखें तो इसमें psychology, sociology, geography यानि इन तीन में कोई एक लेना ही लेना होगा आप छोड़ नहीं सकते हैं तो यहां पर आपको mathematics, Arabic और हिंदी या इलेक्टिव उर्दू इस चारों में से कोई एक आपको चूस करना ही होगा आप उसका फिर आपको simply submit कर देना होगा बस यहीं आपका procedure है मेरे क्याल से और आपको समझ आई गया होगा किस तरीके से करना है आप उसे खुद भी फाइल में अपलोड कर लेगा किकि वह अलड़ी पीडिये फ़र्म में ही डाउनलोड होगा तो आप उसे बड़ा असानी सा अपलोड कर सकते हैं पर भी अगर किसी स्टूडेंस को केवरी होगा नहीं समाझ जाएगा तो मुझे मैसेज कर सकता है क्योंकि मैं अभी यह जू एज यह विडियो बना रह 로 हो यह बड़ा ही परसनल विडियो अ है क्योंकि मेरे एक भाई है कह सकते हैं समीर भाई, जीनोंने यह email कर सकते हैं उसे के भाब में बभी विडियो भी बना रह attracted क्योंकि दरसल यह बहुत सरे students के साथ problem हो सकता है तो एक तो सबसे पहले जतना जल्ली जल्ली आफ फिल कर ली जो procedure बाता है बस उस procedure को आफ फोलो करिए और आपका जो काम है वो हो जाएगा फिर वो 16 जैसे बाता है न 16 फरवारी को आपको पास new update आएगे और उसी update में आपको पता चल जाएगा कि आपका चीकि वहां पर उस वक्त enrollment क्योंकि कहने कहीं यह जो formate enrollment number को लिकर है तो वो भी आपको मिल जागा तो बस यह फिलाल यह है कि आप आप अपने email से भी और WhatsApp number भी ढाली दियें email number भी ढाल दियें उससे भी updated रही है लेकिन हाँ ध्यान रहे कि अपनी personal चीज़े आप किसी को नहीं share करें जैसे कोई भी हो सकता है कोई भी fraud भी कॉल कर सकता है तो आप अपना personal number या personal info किसी को भी मत दे even मुझे भी आपना दे क्योंकि वैसे तो यह कि जो मेरे भाई है क्योंकि यह trusted होता है तो आप जल्दी क्योंकि अगर कोई मागी नहीं सकता है खासकर personal information तो कोई मांगें नहीं सकता है एम्यू भी नहीं मांग सकता आपसे हां मांगेगा तो वह देखी Google format का option था तो उसमें मांगा ठीक update कोई शू नहीं तो समझ में आगे होगा किया चीज है यह बड़ा ही सीक्रेट है मतलब कहने के यह ID लॉग इन करिए फिर वह तो आप यह की जो भी स्टूडिंस है जिनका भी सेलेक्शन हो एक बर जरूर देख लें थैंक यू